तुद्ट अब तुद्ट सुद्ट वेलकम टू नेटकर्स दसाइल अब राक्ष्रमा सुन्द आज हम लोग इंटर्नेशनल डिलेशन्स के अधर अपनी एक और तेवरी को डिसकेस करने जा रहे हैं जो की कहलाती है पोस्ट मॉडरनिसम हिंदी में आप लोग इसको हुट्तर अधरिकवाद के नाम से जाते हैं जिन बच्चों ने इस थेओरी को नहीं पड़ा है और नहीं समझा है मैं आपको आदो कि पॉलिटिकल साइंस में इंटर्नेक्शनल रिलेशन्स की सबसे टफ थेओरी में से एक मानी जाती है पोस्ट मॉडरनिसम इस थेओरी को जितना कि अ़िरे के भी जाते हैं और इस थेओरी को समझना इंटर्नेशन रिलेशन रिलेशन खिछा ौर भी कोश्ट पड़े है पॉसबली जो डिडिंग्स आप पढ़ते हैं चाहे वो आप इंटरनेट पर पढ़े हैं किसी बुक्स में पढ़ें इफ इस नॉट पिदे कॉंटेक्स आप इंटरनेशनल इलेशन तो वो काफी कन्फूजिंग हो सकती है आप लोग के लिए तो आज हम इसको डिसकस करेंगे तो इस टोटली डिपरेंड आप इन यहां पर थिंकर की बहुत सारी ऐसी क्लास आती है जो कि पोस्ट मॉडनिजम और पोस्ट्रक्चिलिजम को एक ही तरह की थेओरी मानती है और उनके लिए दोनों ही थेओरी जो हैं बहुत हद तक एक जैसी थेओरी हैं तो वो इन दो वर्स को इंटरचेंजबली इस्तमाल करते हैं जब वो आइडियास को डिपाइन करते हैं तो स्टुड़न यहां पोस्ट मॉडनिजम एक ऐसे एरा को एक ऐसी घटनाओ को समझाती है जहां मिली जुली बहुत सारी घटनाओं में जहां लोगों न आइडनिटेटे क्राइस से लेगे बहुत सारी से चीजों को समझा वहां उन्होंने मॉडनिजम के अंदर भी जो आधुने की वाद है उसके अंदर भी कुछ निया जानने की कोशिश करी और एक संकट सा आके खड़ा हो गया लोग कि आगे प्रॉब्लम हैसी आके खड़ी ह हो गई जहां पर उनको मॉडनिजम के अंदर कमिया नजर आने लगी और मॉडन आईडियास में अपलिफ्मन्ट क्या चेंजेश की बात होने लगी और इन चेंजेश ने ही जनम दिया पोस्ट मॉडनिजम को student, यहाँ पर सबसे पहले तो आपको यह समझना हो कि modernism क्या है, कहां से modernism के आरे के शुरुआत होती है और कौन से thinker modernism को लेकर इतने concern नज़र आते हैं तो अगर modernism को समझना है तो आपको उस particular stage को समझना पड़ेगा जहां historical way में चीज़े change होती है, ठीक है तो हम modern era और उससे पहले का era और उसके बात के era की बात कर रहे है तो हम लोग history को ठीक है और अगर देखा जाए तो pre history को और post history को discuss करेंगे तो अगर बात की जाए modernism जो है आधुनिक बात जो है वो यूग है जहां लोग चीजों में experiment करते हैं और experiment से चीजों को प्रूव करते हैं और वो कहते हैं कि जो experimentally prove है that is truth जबकि हम pre history के अगर बात करें हम उस यूग की बात करें जब लोग भगवान में विश्वास किया करते हैं उनसे पहले के जो era रहा है जहां उनको लगता है कि लोग भगवान पर भगवान की बातों पर इन सब चीज़े शाशन चलता है राज्य चलते है राज जनीती चलती है तो उस era से हम आगे आते हैं और एक ऐसा समय आता है जहां science का बोल बाला है science का यूग है लोग science के हुए चीज़ों से सत्य और असत्य की बाते करते हैं और हर वो चीज़ जो exist करती है उसको scientific way से प्रूव करना चाते हैं यह basically एक modernism का era आता है और इस era में बहुत सारे से thinker आते हैं अलग-अलग areas में आते हैं तो अगर मैं बात करूँ कि modernism को हम कैसे judge करते हैं तो modernism को judge करने का हमारा तरीका है scientific discoveries से जब newton जैसे और बाकी सारे thinker आये और scientist टाये और discoveries की तो इनकी discoveries का अधार कोई भगवान वाली बाते नहीं थी उधारन के तो न्यूटन की बात करेंगी तो न्यूटन पेड़ के नीचे बैठे होते हैं उनके सिर्थे से गिरता है जिससे वह आख लिंग करते हैं कि से कैसे गिरा gravity के experiments करते है ग्रविटेशन लॉज देते हैं तो इस तरह से modernism जो थी वह अधारित थी पूरी तरह से उन facts के ओपर जो exist करते हैं तो modernist thinker कहते हैं कि इ किसी ना किसी चीज से create हुआ है और इसकी create होने का reason जो है वो भी इसी दुनिया में है वो पार लॉके किया किसी दूसरे ग्रह से नहीं आ रहा है ठीक है तो whatever the exist in front of you that is natural that exist and it is exist because of the natural elements existing on to the planet अर्थ हो ली तुरन समझने की बात यहां पर यह भी है कि अगर हम बात करें कि modernism से पहले किया रहा कि तो वहां पर क्योंकि भगवान और अध्यात में इन सब चीजों की बाते बहुत जाती मेटवाजिस बहुत वर्क किया करता था तो उस time पर जो knowledge थी वो restricted थी कुछ लोगों के लिए और यह सब काम जो थे वो पूरी तरह से ऐसे हुआ करते थे जिस प charismatic ideas work क्या करते थे और बगवान की बाते करना बगवान से मिलाने की बाते करना कोई ऐसा अधार बूत ऐसा कोई based idea नहीं था जो बहुत practical नजर आता हो तो यहां पर जो criticism भी होती है उस particular era की वो इस चीज को लेके होती है for example मेकावली जब इस era की बात करते हैं तो बहुते हैं darkest era ठीक है उनके हिसाब से एक ऐसा एरा है जहां कोई परियोग नहीं है कोई experiment नहीं किया था चीजों को प्रूब करने के लिए जिसका जो मनाता है वो उस चीज पर थोपतिया करता है तो बहुते that is the darkest era ठीक है तो इस तरह से जो थिंक कर रहा है और modern era आया है तो modern era में चीज लिए ने बहुत सारी रचनाएं की बहुत सारी खोच की उनके जितनी भी राइटिंग्स थी हो सारी की सारी अस्ट्रोमी के ओपर और इस तरह की आईडियास के ओपर बेस ती जहांपर स्टार्स की दूरी क्या हो कि एक्जस्ट क्या location है और sun और earth का क्या relation है किस तरह से जो ह प्लैनेट से एक दूसरे के ओपर जो है डालते हैं तो यहां गैलियो बोलते हैं कि सूरज बीच में हैं और earth उसके चकर कारती है जो इस तरह की बाते करते हैं तो वह लोग जो अध्यात्मिक आइडियास रखते हैं religious बाते रखते हैं वो गैलियो को सजा देते हैं सजा मौत प्रफ टक गैलियो पहुंच जाते हैं बड़ Gibson को सेव करने कर् tuo कुछ नहीं है तो deeply यह बात आहिए ही सच्छ है किसा ने जगा रहता है अशरा कोम्ती रहती है इसी के बाद जब मखैली आती है और हॉबस इसे थचिकर आती हैं तो हउबस और मखैली भी अपने उधारनों में इस तरह की बहुत बाते करते हैं इसलिए हॉप्स को तो उनके समय का गली उली भी बोला जाता है जिस तरह की एक्जामपल हॉप्स देती है सेंटर्फिक आइडियास देती है तो यह पर टाइम है जब अध्धात्म और मॉडरनिजम का जो एरा है जहां मॉडरनिजम आ रही है वहाँ पर एक बह पॉलिटिकल तेंकर के तौर पर जानते हैं कुछ हॉप्स को जानते हैं तो इस तरह के जो आइडियास हैं यहां पर जहां चीज़े बदल रही है चेंज का दोर आ रहा है तो इस तरह की आइडियास में साइंस एक बहुत इंपॉर्टन डॉल प्ले करती है आपर उस समय का सरी यह हुआ कि जो विज्ञान था उसका बहुत विकास हुआ साइंस की बहुत डवलप्मेंट हुई चाहे वो किमिस्ट्री हो फिजिक्स हो एस्ट्रोमी हो या कोई भी फील हो साइंस का बहुत जादा दीरे दीरे जो लोग को उपर इंफ्लूइंस था वो पड़ा एवन वो जाने गई इसी एरा के अंदर जहां एक के बाद एक नए नए डिस्केवरी होती रही और साइंस अपने पीक पे आती रही तो यहां पर हम कुछ और एक्जामपल भी लेंगे दारन के तोर पर हम मकैवली और हॉप्स की बात करेंगे दोनों है फिंकर मॉडनिसम के अंद इडियास को देखो तो आप यह पाओ यह किस तरह से दोनों ही तिंकर इन नए डियास को लेकि इतने फोकस हैं उधरन के तोर पर इनके जो मैठिलोजी है ठीक है इसमें थौमस होब्स बहुत वेमस है क्योंकि वो जिस तरह की मैठिलोजी का इस्तेमाल करते हैं शोशल अपने हिस्से के राइट के लिए लड़ रहा है ठीक है माइटी इस राइट की बात करते हैं जिसकी लाइट ही उसी के फैंस तो बोलते हैं कि युद जैसा महौल है जहां पर भार कोई उसे लड़ रहा है और फिर उस महौल से बाहर आने के लिए एक समझोता होता है और उस इस तरह से जो हॉप्स का योगदान है वो बहुत important हो जाता है आपर इन्ही ideas के चलते है students आके जाके जो modernism है वो बहुत सारे और systems को जनम देती है और पहले हम जब इस modernism को समझेंगे तो हमारा अगला जो step होगा वो होगा post-modernism को समझा तो next lecture में हम इसको आगे continue करते हैं thank you so much और लगमें को समय को जह तरो हम जो जाएम होगा ह।